Welcome to our channel Fantasy Fortune. इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं Chennai super kings versus Kolkata knight riders IPL match जो ही खेला जाएगा वानखेड़े स्टेडियम में। क्या हो सकती है पॉसिबल प्लेइंग 11, कौन से प्लेयर हैं जो ये मैच मिस करने वाले हैं, कैसी टीम रहेगी CSK under the new captainship of Ravindra Jadeja, सब हम इसी वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। सो पूरी वीडियो देखिएगा, मजा आने वाला है। सो बात करते हैं वेन्यू की। सो वेन्यू है वानखेड़े स्टेडियम, मुंबई का आइकॉनिक ग्राउंड पर यह मैच खेला जाएगा। काफी अच्छा यहां पर बैटिंग फ्रेंडली विकेट रहता है, बाउंड्रीज थोड़ी शॉर्ट हैं सो जिसकी वजह से रन्स अच्छे बन जाते हैं। और पहला मैच है सो उम्मीद करते हैं कि फास्ट बॉलर्स के लिए भी कुछ रहेगा इस विकेट पर, और यूजुअली यहां पर फास्ट बॉलर को भी थोड़ी मदद मिलती है, लेकिन अगर ओवरऑल देखा जाए तो एक अच्छा बैटिंग ट्रैक माना जाता है। यहां पर टोटल मैचेस जो हैं वो इक्यासी खेले गए हुए हैं, 81, जिसमें बैटिंग फर्स्ट करते हुए 40 बार टीम जीती है और चेजिंग करते हुए 41 बार जीती है। और एवरेज फर्स्ट इनिंग स्कोर जो है वो यहां पर 169 का रहता है। मतलब कि टॉस बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट फैक्टर नहीं रहता, लेकिन फिर भी चेजिंग टीम को मुझे लगता है स्टार्टिंग का मैच है एडवांटेज रहेगा। चेजिंग टीम जो भी चेज करेगी उनका एक थोड़ा सा एडवांटेज रहेगा, वो मैच जो है विन कर सकती है। और यहां पर हमें स्कोर जो है अगर 170 से 180 रन वाला हमें स्कोर देखने को मिलना चाहिए। हाईएस्ट स्कोर की बात करते हैं सो आरसीबी का यहां पर हाईएस्ट स्कोर है 235, एक विकेट के नुकसान पे उन्होंने बनाया था। और यहां पर लोएस्ट स्कोर किसका है, कोलकाता नाइट राइडर्स का, जो कि सड़सठ रन पर ऑल आउट हो गई थी वानखेड़े में। सो ये भी चीज नोट करने वाली बात है। अगर आप लोग नए हैं तो आप हमारे साथ टेलीग्राम चैनल पर जुड़ जाइए। ये हमारा टेलीग्राम चैनल है, Fantasy Fortune के नाम से है, लिंक डिस्क्रिप्शन में, साथ के साथ मैं कमेंट सेक्शन में ही पिन कर दूंगा, उसी के थ्रू जुड़िएगा। सर्च करके मत जुड़ना क्योंकि फेक चैनल्स बहुत सारे हैं हमारे नाम के, और कोई Fantasy Fortune के नाम से पैसे मांगे तो बिल्कुल भी देने की जरूरत नहीं है। काफी अच्छा फॉर्म चल रहा है, काफी अच्छी विनिंग हो रही है, सो उम्मीद है आईपीएल भी हम कुछ इस तरीके से स्टार्ट करने वाले हैं, सो ऐसे ही उम्मीद करते हैं। सो जुड़ जाओ टेलीग्राम चैनल पर और साथ के साथ यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दो, जैसे ही वीडियो आएगी आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगी। तो यहां पर अब अनाउंस हो ही चुका है। वैसे मैं ऑलरेडी एक वीडियो बना चुका था इसके ऊपर, इस मैच के ऊपर, लेकिन क्योंकि अब रविंद्र जडेजा जो हैं वो कैप्टन बन चुके हैं सीएसके के, सो मुझे लगा कि शायद से थोड़ी सी चीजें और एड अप हो जाएंगी सीएसके के लिए, सो ये वीडियो बनानी उसके लिए जरूरी हो गई थी। सो रविंद्र जडेजा कैप्टन बन गए हैं। धोनी यार मतलब थोड़ा सा मुझे अभी भी आ, शौक शौक लग रहा है, मतलब थोड़ा सा उदास हूं कि यार धोनी को मतलब अगर लास्ट सीजन अगर उनका ये होता है तो एज अ कैप्टन होना चाहिए था। जस्ट दो दिन पहले उन्होंने ये अनाउंस किया है, और वो इसी तरीके के हैं कि बहुत सारे कैप्टन ऐसे होते हैं कि लास्ट एज अ कैप्टन खेल लेते हैं और फिर रिटायर होते हैं, लेकिन यहाँ पर धोनी जो है वो पहले ही ऐसे करते हैं। उन्होंने even all of a sudden जो है इंटरनेशनल क्रिकेट से भी ऐसे ही रिटायरमेंट अनाउंस करी थी, लेकिन यहाँ पर कैप्टनशिप उन्होंने ड्रॉप करी है और रविंद्र जडेजा को दिया है। सो उम्मीद करते हैं वो आने वाले सीजन भी खेल जाएं। लेकिन अगर आप एम एस धोनी के फैन हैं, सीएसके के फैन हैं, सो आप सारे मैचेस जो है ना उनके देखिए और एंजॉय करिए इस बार। सो ये ही मैं कहूंगा।
बात करते हैं सीएसके की तरफ से, तो यहाँ पर मोइन अवेल मोइन अली जो है वो अवेलेबल नहीं है फर्स्ट मैच के लिए, क्योंकि वो आज अराइव करेंगे और फिर तीन तीन दिन का मैंडेटरी क्वारंटीन है, सो वो पूरा करना होगा। सो नेक्स्ट मैच में वो अवेलेबल हो जाएंगे। साथ के साथ यहाँ पर दीपक चाहर जो है वो इंजरी से अभी जो है वो रिकवर कर रहे हैं, सो वो भी मिस करने वाले हैं। सो ऋतुराज गायकवाड़ और डिवॉन कॉनवे ओपन करते हुए नजर आ जाएंगे। यहाँ पर रॉबिन उथप्पा है, Ambati Rayudu, Ravindra Jadeja, M S Dhoni, DJ Bravo, यहाँ पर राजवर्धन को मुझे लगता है मौका मिलना चाहिए, एडम मिल्न है और टीम यहां पर जॉर्डन या फिर कंसीडरिंग कि यार फास्ट बॉलर्स को यहां मदद है, जॉर्डन को भी खिला सकते हैं, या फिर अगर टीम चाहे, क्योंकि कोलकाता के पास लेफ्टी बैट्समैन है, सो तीक्षणा को भी मौका मिल सकता है या दूसरे ऑफ स्पिनर को भी खिलाया जा सकता है और के एम आसिफ यहां पर हो सकते हैं। ऑप्शन में यहाँ पर शिवम दुबे हैं जो टीम में बिल्कुल आ सकते हैं, लेकिन यहाँ पर क्योंकि मोइन अली चले गए हैं और यहाँ पर साथ के साथ चले गए हैं दीपक चाहर जो अवेलेबल नहीं है फर्स्ट मैच में, सो बॉलिंग हल्की सी फिर वीक हो जाती है। सो अगर आप शिवम दुबे को खिलाते हो जो कि मोस्टली एक बैटिंग ऑलराउंडर है, सो उस केस में बॉलिंग थोड़ी सी फिर वीक नजर आती है। तो हो सकता है शिवम दुबे इस टूर्नामेंट में अच्छे खासे मैचेस खेलेंगे यहाँ पर सीएसके के लिए, लेकिन हो सकता है पहले मैच में एक एक्स्ट्रा बॉलर के साथ सीएसके जा सकती है। मिचेल सेंटनर एक ऑप्शन है, अगर टीम चाहे तो खिला सकती है, लेकिन क्योंकि लेफ्टी बैट्समैन काफी ज्यादा है तो मुझे लगता है कि एडम मिल्न और यहां पर जॉर्डन या तीक्षणा में से कोई खेल सकता है। सोलंकी है जो लेग स्पिनर है, आने वाले मैचेस खेलने में आपको ये दिखते हुए खेलते हुए नजर आ जाएंगे। यहां पर kkr की बात करें तो मुझे काफी हद तक यही टीम नजर आती है। यहाँ पर वेंकटेश अय्यर ओपन करते हुए नजर आ जाएंगे रहाणे के साथ, श्रेयस अय्यर हैं, नीतीश राणा हैं, सैम बिलिंग्स हैं, आंद्रे रसल हैं, यहाँ पर नारायण है, टिम साउदी खेल सकते हैं और शिवम मावी हैं, वरुण चक्रवर्ती और उमेश यादव आपको खेलते हुए नजर आ सकते हैं। इंटरेस्टिंग फैक्ट्स की बात करें तो यहाँ पर सीएसके ने जो है अट्ठारह मैच जीते हैं और नौ मैच जो जीते हैं वो kkr ने। लेकिन एक इंटरेस्टिंग फैक्ट जो काफी कम लोगों को पता है वो ये है कि kkr ने बैटिंग फर्स्ट करते हुए ना सिर्फ एक ही बार मैच जीता है सीएसके के अगेंस्ट। तो अगर यहां पर kkr को विन करना है सो चेजिंग अगर करती है सो मुझे लगता है kkr के चांसेस हैं, लेकिन अगर चेजिंग जो है चेन्नई करती है तो काफी हद तक फेवरेट चेन्नई इस मैच के लिए हो जाएगी। मोस्ट रन्स की बात करें तो एम एस धोनी ने पांच सौ रन बनाए हुए हैं अगेंस्ट kkr, जो कि पैंतालीस के एवरेज से, जो काफी अच्छा एवरेज है। रॉबिन उथप्पा जब kkr के लिए खेलते थे तो उन्होंने सीएसके के लिए अगेंस्ट तीन सौ उनचास रन बनाए हुए हैं। आंद्रे रसल का काफी अच्छा बैटिंग एवरेज है, उनचास के बैटिंग एवरेज से रन बनाते हैं अगेंस्ट यहां पर सीएसके। रविंद्र जडेजा का काफी अच्छा बैटिंग एवरेज है, दो सौ अड़तालीस रन बनाए हैं उनचास की एवरेज से, और गायकवाड़ जो है वो बावन की एवरेज से खेलते हैं। हाईएस्ट स्कोर की बात करें तो यहां पर रसल का है अठासी not out, Nitish Rana surprise pick हो सकती है, सत्तासी not अट्ठासी रन की पारी उन्होंने खेली हुई है, और उथप्पा जब kkr से खेलते थे तो अस्सी रन की पारी उन्होंने भी खेली हुई है। मोस्ट विकेट्स जब ये लोग आपस में खेलते हैं, जो करंट स्क्वाड है उसमें सुनील नारायण के इक्कीस हैं, यहाँ पर रविंद्र जडेजा जो बैटिंग से भी नाम आ रहा है, बॉलिंग से भी नाम आ रहा है, सो रविंद्र जडेजा है अट्ठारह, डीजे ब्रावो बारह और रसल जो है आठ। बेस्ट बॉलिंग फिगर की बात करें तो रविंद्र जडेजा ने चार और तीन विकेट निकाले हुए हैं अगेंस्ट kkr. डीजे ब्रावो ने भी तीन विकेट निकाल के बाईस रन दिए हुए हैं। अगर बात कर लेते हैं कुछ इंटरेस्टिंग प्लेयर बैटल की, यहां पर बहुत ज्यादा नहीं है, एक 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 बार मोस्टली सबने आउट किया हुआ है, लेकिन उमेश यादव ने उथप्पा को सिर्फ सत्ताईस बॉलों में दो बार आउट किया हुआ है। नारायण ने रायडू को टंग करते हैं चार बार आउट किया हुआ है साठ बॉलों में, और एडम मिल ने सिर्फ एक रन देकर एक बार आउट किया हुआ है श्रेयस अय्यर को पांच बॉलों के अंदर। सो ये चीज इंटरेस्टिंग हो सकती है। आ, बात कर लेते हैं Chennai Super Kings की। सो ऋतुराज गायकवाड़ और डिवॉन कॉनवे, ये मुझे ओपनिंग मतलब बहुत अच्छे अच्छे बड़े नाम वाले जो हैं वो ओपनर्स हैं हर टीम के पास, लेकिन मुझे ये ओपनिंग पेयर ना काफ़ी खतरनाक लग रहा है। और ये जो है कैप्टन वाइस कैप्टन आप ग्रैंड लीग में भी इवन स्मॉल लीग में भी आप चाहो ना तो ट्राई कर सकते हो। ये एक बहुत अच्छा कॉम्बिनेशन है जो काफ़ी अच्छे रन मुझे लगता है एज अ ओपनर आपको करके दे सकते हैं। ऋतुराज का रिकॉर्ड अच्छा है यहाँ पर kkr के अगेंस्ट, तो आप कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई कर सकते हो। डिवॉन कॉनवे अगर आप चाहते हो तो वाइस कैप्टन ट्राई कर सकते हो, कैप्टन पे हल्का रिस्क हो सकता है, लेकिन प्लेयर बहुत शानदार है और ग्रैंड लीग के लिए कैप्टन नंबर वन की चॉइस बन जाते हैं Devon Conway. Robin Uthappa one down आएंगे, ये kkr के लिए ऑलरेडी खेल चुके हैं, सो kkr के अगेंस्ट रन करना चाहें, kkr के, आ, के जो kkr पे पहले खेलते थे सो उसकी वजह से एक्सपीरियंस है kkr के कुछ प्लेयर्स के साथ। और यहाँ पर एक हमेशा एक वो लगती है अगर आप किसी टीम के साथ खेले हो तो उस टीम के अगेंस्ट आपको अच्छा परफॉर्मेंस करने की हमेशा आ, आप हमेशा ट्राई करते हैं। सो रॉबिन उथप्पा एक अच्छी डिफरेंशियल प्लेयर बन सकते हैं। अंबाती रायडू हैं, सेकंड डाउन बैटिंग करेंगे। अगर आपको लगता है, और इन्हें सुनील नारायण तंग करते हैं, अगर आपको लगता है कि kkr जो है वो फेवर है करती है और ये वाला मैच kkr जीत सकती है, उस केस में आप अंबाती रायडू को ले सकते हो। लेकिन अगर टॉप ऑर्डर चेन्नई का यहाँ पर फायर कर जाता है, एक अच्छी पार्टनरशिप लग जाती है, तो हो सकता है यहाँ पर जडेजा को प्रमोशन मिल जाए या इवन एम एस धोनी भी बैटिंग करने में प्रमोशन ले सकते हैं। यहाँ पर टीम चाहे तो शिवम दुबे को खिला सकती है जो कि एक डिसेंट पिक आपके लिए बन जाती है। यहाँ यहाँ जडेजा है, जडेजा काफी इंपॉर्टेंट हो जाएंगे। अब देखो कैप्टन बन चुके हैं, वैसे एम एस धोनी ही कैप्टनशिप आपको पता है अस्सी परसेंट करने वाले हैं, लेकिन फिर भी थोड़ा रोल जो है वो जडेजा का भी बढ़ जाएगा। और जिस तरीके की फॉर्म में है जडेजा, मुझे लगता है कि खुद को प्रमोशन, वैसे एम एस धोनी भी उनको बैटिंग से प्रमोशन देते, लेकिन अब तो वो खुद ही कैप्टन है और इतनी अच्छी फॉर्म में है, बैटिंग से भी बॉलिंग से भी, फील्डर तो अच्छे हैं ही, सो बैटिंग से ना जडेजा जो है अपने अपने आप को प्रमोशन दे सकते हैं। तो मैं नहीं देखता कि यार वो फोर, आप जैसे पहले देखते थे फिफ्थ सिक्स डाउन यहाँ पर जड्डू आ रहे हैं, मुझे लगता है इस बार जो है सेकंड या इवन थर्ड डाउन जो है मुझे सेफ ऑप्शन इनका लग रहा है। थर्ड डाउन तक इन्हें बैटिंग करनी चाहिए और कि सरप्राइज ना होना किसी मैच में सेकंड डाउन भी अगर आ जाए तो ठीक है। सो रविंद्र जडेजा काफी इंपॉर्टेंट है, कैप्टन वाइस कैप्टन की बेस्ट चॉइस बन जाएंगी। एम एस धोनी की बात करते हैं, सो एम एस धोनी अब फ्री होकर खेलेंगे। वैसे इनके ऊपर कभी कैप्टनशिप का प्रेशर था ही नहीं, ये मतलब ये नेक्स्ट लेवल प्लेयर रहा है, मतलब ऐसा ही है कि इनके ऊपर कोई प्रेशर नहीं है, सो ये तब भी खुल के ही खेलते थे, अब भी खेलेंगे। आ, ये है कि जडेजा के प्रमोशन हो सकता है इनसे पहले, सो उसकी वजह से बैटिंग के चांस आने के चांसेस थोड़े कम हो जाते हैं, तो यहाँ पर हल्का सा और लेकिन कीपिंग बहुत अच्छी करते हैं, सो आप इनके ऊपर अगर चाहो तो बिलिंग्स को प्रेफरेंस दे सकते हो। डीजे ब्रावो इंपॉर्टेंट रहेंगे क्योंकि यहाँ पर रसल के अगेंस्ट ये विकेट निकाल सकते हैं। रसल जो है एंड में इनकी पिटाई भी बहुत करते हैं, लेकिन ये विकेट्स निकाल लेते हैं और kkr के ना विकेट्स हर सीजन में बहुत गिरते हैं, ये चीज ध्यान रखना, तो विकेट्स जो है डीजे ब्रावो निकाल सकते हैं। राजवर्धन है जिनको मुझे लगता है मौका मिल सकता है, काफी अच्छा अंडर 19 प्लेयर है जो आपको लोअर ऑर्डर में हार्ड हिट करके भी दे देगा और बॉलिंग अच्छी है इनकी, सो ये मुझे लगता है इनको मौका मिलना चाहिए, एक अच्छा ट्रम्प कार्ड पिक आपके लिए बन सकता है। एडम मिल्न मुझे लगता है लगातार खेलेंगे इस टीम में, काफी अच्छा बॉलर है, रिसेंटली स्टार्टिंग में विकेट्स निकाल लेते हैं और ये एक अच्छा फास्ट बॉलर है, सो ये इंपॉर्टेंट पिक बन जाएगी। जॉर्डन या तीक्षणा में से कोई एक खेल सकता है, टीम चाहे तो सेटनर को मौका दे सकती है, बट स्पिनर है, साथ के साथ लेफ्टी बैट्समैन काफी हैं kkr में, तो मुझे लगता है कि जॉर्डन या तीक्षणा बेटर चॉइस रहेगी। सो अगर जॉर्डन खेलते हैं और टीम अगर चेन्नई की पहले बॉलिंग कर रही है सो उस केस में काफी अच्छी पिक बन जाएंगे क्योंकि डेथ में बॉलिंग जॉर्डन करते हैं और वहां पर विकेट्स निकाल जाते हैं। तीक्षणा अगर खेलते हैं काफी कम लोग इन्हें ट्राई करेंगे और ये विकेट्स निकाल सकते हैं, इस चीज का ध्यान रखना है। के एम आसिफ को टीम मौका दे सकती है in absence of Deepak Chahar. यहाँ पर तुषार देशपांडे का भी ऑप्शन है और टीम चाहे तो इनकी जगह uh, अगर बैटिंग स्ट्रॉन्ग करना चाहे तो शिवम दुबे को भी खिला सकती है। इस टीम के इंपॉर्टेंट प्लेयर की बात करें तो यहाँ पर ऋतुराज गायकवाड़ हैं, डिवॉन कॉनवे हैं, रविंद्र जडेजा हैं, एम एस धोनी हैं, डीजे ब्रावो और एडम मिल्न जो है इस टीम के इंपॉर्टेंट खिलाड़ी हैं। बात करते हैं कोलकाता नाइट राइडर्स की। सो वेंकटेश अय्यर ओपन करते हुए नजर आएंगे अजिंक्य रहाणे के साथ। अगर टीम चाहे, वैसे रहाणे मुझे लगता है इस टीम में इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेंगे, लेकिन अगर टीम के पास कोई और ऑप्शन है सो सुनील नारायण से भी ओपन कराया जा सकता है अगर चाहें, बट वो लेफ्टी लेफ्टी कॉम्बिनेशन होगा। तो मेरे हिसाब से बेटर ऑप्शन जो है वो रहाणे ही रहेंगे और रहाणे को ही स्टार्ट करना चाहिए। वेंकटेश अय्यर जो है पिछला एक साल बहुत ही गोल्डन साल रहा है, मतलब आईपीएल में आए, डेब्यू किया, रन्स करे, इंडिया के लिए सेलेक्ट हुए। सो यार इतना गोल्डन टाइम बहुत रेयर केस में आता है, एक साल के अंदर इतनी अचीवमेंट कर लेना। सो वेंकटेश अय्यर काफी अच्छा टाइम चल रहा है, सो और इंपॉर्टेंट है, kkr के रिटेन्ड प्लेयर हैं, कैप्टन वाइस कैप्टन की अच्छी चॉइस बन जाएंगी। आप बॉलिंग करेंगे या नहीं उसके ऊपर बात कर लेते हैं। सात सेवंथ बॉलिंग ऑप्शन जो है वो वेंकटेश अय्यर है, जरूरत पड़ती है तो एक से दो ओवर कर सकते हैं। बात करते हैं यहाँ पर अजिंक्य रहाणे की। ग्रैंड लीग के लिए बहुत बढ़िया कैप्टनशिप चॉइस, मुंबई में खेल रहे हैं जो होम ग्राउंड है और रहाणे के पास ना प्रूव करने को बहुत कुछ है। सो अगर टीम चेज कर रही है ना, देखो फर्स्ट इनिंग में फिर भी आप इन्हें ड्रॉप कर लो, लेकिन चेजिंग में ना ये आपके लिए ट्रम्प कार्ड पिक साबित हो सकते हैं, इस चीज का ध्यान रखना है। सो रहाणे पे आप चेजिंग में आप इन्हें स्मॉल लीग में भी ले सकते हो और ग्रैंड लीग में आप इन्हें कैप्टन ट्राई कर सकते हो। श्रेयस अय्यर बहुत अच्छी फॉर्म में है, वेंकटेश अय्यर, श्रेयस अय्यर दोनों आप कैप्टन वाइस कैप्टन की चॉइस रहेंगे, इवन स्मॉल लीग में भी हो चाहे ग्रैंड लीग में भी हो।
नीतीश राणा काफी कम लोग इन्हें ट्राई करेंगे, लेकिन ये प्लेयर जो है अच्छा है। अगर टीम पहले बैटिंग करती है सो आप यहां पर नीतीश राणा को प्रेफरेंस दे सकते हो। यहां पर तीनों में से किसी एक अय्यर, या तो दोनों अय्यर में से या फिर रहाणे में से एक को ड्रॉप करके आप नीतीश राणा को खिला सकते हो। नीतीश राणा काफी अच्छे प्लेयर हैं, kkr के लिए रेगुलर खेलते हैं और इन पे काफी ट्रस्ट दिखाया जाता है। जरूरत आने पर बॉलिंग भी कर लेते हैं, बॉलिंग मैं करते हुए इन्हें नहीं देख रहा हूं अभी के लिए, लेकिन एक अच्छा बैट्समैन है। सैम बिलिंग्स मुझे लगता है विकेट कीपिंग करेंगे और यहां पर इंपॉर्टेंट प्लेयर हैं। रिसेंट फॉर्म अच्छी रहा है रही है और थर्ड डाउन तक बैटिंग करेंगे, एंड में हिटिंग भी कर लेते हैं और ये रन निकालते रहते हैं। सो एक अच्छा आपको इनिंग खेल के दे सकते हैं। सो मेरे हिसाब से अच्छी पिक बन जाएगी। रसल की बात करें सो रसल का रिकॉर्ड काफी अच्छा है चेन्नई के अगेंस्ट। सो अगर टीम पहले बॉलिंग करती है kkr की तो रसल को स्मॉल लीग में कैप्टन वाइस कैप्टन बना सकते हो। सुनील नारायण नाम ही काफी है, लेकिन ना ये चीज ध्यान रखनी है, इनका रिकॉर्ड हमेशा ही आपको अच्छा दिखेगा, लेकिन वो रिकॉर्ड जो है ना वो पहले था जब एक्शन इनका चेंज हुआ है उससे पहले। अब रिसेंट फॉर्म जो है बॉलिंग में उतने विकेट नहीं निकालते हैं, इकोनॉमिकल अभी भी डालते हैं, लेकिन विकेट्स जैसे पहले निकालते थे उतने नहीं निकालते, बट फिर भी टीम kkr के लिए इंपॉर्टेंट है। लेकिन अगर आप चाहो तो इनके ऊपर चक्रवर्ती को प्रेफरेंस दे सकते हो। टिम साउदी हैं जो मुझे लगता है in absence of Pat Cummins खेलने वाले हैं। अगर ये खेलते हैं तो इनका ipl बहुत अच्छा नहीं गया है, इनकी, इनकी मार पिटाई हो जाती है। प्लेयर अच्छे हैं, न्यूजीलैंड के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, बट ipl में अभी भी प्रूव करने को काफी बचा है। शिवम मावी, आ, ये जो प्लेयर है देखो स्टार्टिंग में ओवर करेगा और ये एंड के भी ओवर कर सकता है, यहाँ पर इस चीज का भी ध्यान रखना है। सो शिवम मावी एक आपके लिए अच्छी पिक बन सकती है जो काफी अच्छा बॉलर है। ट्राई इनको नहीं करेंगे, लेकिन अगर आप करना चाहते हो तो कर सकते हो। वरुण चक्रवर्ती इंपॉर्टेंट रहेंगे, हर मैच में चार ओवर अपने करते हैं और विकेट्स निकाल लेते हैं। सो kkr के लिए रिटेन्ड प्लेयर इंपॉर्टेंट है, चाहो तो ट्राई कर सकते हो। उमेश यादव, आ, इनका मोस्टली ऐसे रहता है कि या तो ये दो तीन विकेट निकाल लेते हैं अगर इनका मोमेंटम मिल जाए, वरना इनकी पिटाई काफी ज्यादा होती है। तो स्मॉल लीग में रिस्की रहेंगे, लेकिन अगर चल गए तो आप <laughs> ट्राई कर सकते हो। लेकिन बॉलर अच्छे हैं, आ, लेकिन रिसेंट फॉर्म जो है देखते हैं कैसा करते हैं। सो फिर भी थोड़ा सा ग्रैंड लीग में ही रिकमेंड करूंगा। डेथ बॉलिंग की बात करें तो यहाँ पर रसल होंगे और यहाँ पर मैंने सो डेथ बॉलिंग की बात करें सो आंद्रे रसल हैं, टिम साउदी करा सकते हैं और शिवम मावी पे भी टीम ट्रस्ट कर सकती है डेथ बॉलिंग के लिए, सो ध्यान रखना है। इंपॉर्टेंट प्लेयर की बात करें सो यहां पर दोनों अय्यर, वेंकटेश एंड श्रेयस, सुनील नारायण, वरुण चक्रवर्ती और आंद्रे रसल जो है इस टीम के इंपॉर्टेंट प्लेयर हैं। अगर आप ये प्लेयर ले लेते हो सो काफी हद तक kkr की टीम कवर हो जाती है। कैप्टन वाइस कैप्टन की बात कर लें सो स्मॉल लीग में काफी अच्छे ऑप्शंस हैं इस मैच में। रविंद्र जडेजा हैं, दोनों अय्यर हैं, यहाँ पर ऋतुराज गायकवाड़ जिनका बैटिंग एवरेज काफी अच्छा है kkr के अगेंस्ट, सो चेजिंग में आप गायकवाड़ को भी बना सकते हो। और आंद्रे रसल जो है अगर पहले यहां पर kkr की बॉलिंग आ रही है सो उस केस में आप आंद्रे रसल को भी कैप्टन वाइस कैप्टन कर सकते हो। ग्रैंड लीग में किसको कैप्टन वाइस कैप्टन करें सो यहां पर कॉनवे मुझे लगता है काफी अच्छी चॉइस है, क्योंकि ये प्लेयर लगातार रन करता है और मैं एक्साइटेड हूं कि ये कैसा परफॉर्म करता है csk के लिए। सो ग्रैंड लीग में इवन आप स्मॉल लीग में भी चाहो तो कंसीडर कर सकते हो, बुरी पिक नहीं है, लेकिन ग्रैंड लीग में तो ट्राई कर ही लेना। अजिंक्य रहाणे वानखेड़े में अच्छे हो सकते हैं। यहाँ पर kkr के पास पावर हिटर ज़्यादा है, एक ऐसा खिलाड़ी जो टिक कर खेल सकता है और पूरे बीस ओवर बैटिंग कर सकता है, वो यहाँ पर रहाणे हैं। सो रहाणे को कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई कर सकते हो। यहाँ पर रॉबिन उथप्पा भी एक अच्छी ऑप्शन बन जाते हैं। चलिए चलते हैं dream11 team की तरफ। सो विकेट कीपिंग सेक्शन में हमारे पास बिलिंग्स हैं और एम एस धोनी हैं। मैंने अभी के लिए बिलिंग्स को लिया है क्योंकि kkr के आ, में मुझे लगता है इनकी बैटिंग आई जाएगी। kkr के विकेट्स काफ़ी गिरते हैं और एम एस धोनी जो है विकेट कीपर काफ़ी अच्छे हैं। चाहो तो एम एस धोनी के साथ भी जा सकते हो, मैं बिलिंग्स के साथ गया हूँ। बैटिंग सेक्शन में जो दो प्लेयर मैं लेकर जाऊँगा वो है श्रेयस अय्यर एंड ऋतुराज गायकवाड़। यहाँ पर मैं कॉनवे के साथ गया हूँ, मुझे लगता है काफ़ी इंपॉर्टेंट बन जाते हैं। नीतीश राणा एक ट्रम्प कार्ड पिक हो सकती है क्योंकि इनका सिलेक्शन मुझे लगता है ड्रॉप होएगा और कॉनवे का बढ़ जाएगा जैसे जैसे मैच पास आएगा। तो नीतीश राणा एक अच्छी पिक आपके लिए बन जाएगी। रायडू हैं जिनको सुनील नारायण ने काफ़ी तंग किया है, चाहो तो ट्राई कर सकते हो। यहाँ पर जो दो पिक है जो छुपे रुस्तम है वो है रहाणे और उथप्पा। एक्सपीरियंस भर भर के है, ठीक है, और ये रन कर सकते हैं दोनों के दोनों। सो इनमें से आप किसी एक को ट्राई कर सकते हो। चेजिंग पे अगर मुझे लगता है पहले बैटिंग आती है सो यहाँ पर उथप्पा ट्राई कर सकते हो। चेजिंग में रहाणे इंपॉर्टेंट बन जाएंगे, ध्यान रखना है। ऑलराउंडर सेक्शन में बात कर लेते हैं। तो यहाँ पर जो तीन प्लेयर यहाँ पर जो चॉइस बन जाती है वो है आंद्रे रसल, वेंकटेश अय्यर और यहाँ पर रविंद्र जडेजा। तीनों ही काफ़ी अच्छी चॉइस हैं, तो तीनों ही आपकी टीम में होने चाहिए स्मॉल लीग में। अब है सुनील नारायण का है लेना है या नहीं, इनके ऊपर बात कर लेते हैं। देखो यार, अगर यहाँ पर पहले बॉलिंग आती है आ, कोलकाता की, सो ये एक अच्छी पिक बन जाएंगे, चार ओवर भी करेंगे और सेकंड इनिंग में बैटिंग आने के चांसेस बन जाते हैं, ठीक है। लेकिन अगर आप चाहो तो इन्हें ड्रॉप कर सकते हो क्योंकि अब अब जो है सुनील नारायण जो है पहले जितने विकेट्स नहीं निकालते हैं, इंपॉर्टेंट हैं, ऑलराउंडर परफॉर्मेंस दे सकते हैं, सो इंपॉर्टेंट पिक जरूर है, लेकिन अगर आप ड्रॉप करना चाहो तो रिस्क लिया जा सकता है। शिवम दुबे हैं, खेलते हैं, सो एक अच्छी पिक आपके लिए बन सकती है। यहाँ पर सेटनर को खिलाया जा सकता है और यहाँ पर सेटनर को खिलाया जा सकता है मुझे लगता है। बी वर्मा की बता दूं ऑफ स्पिनर है, अगर टीम चाहे तो के एम आसिफ की जगह यहाँ पर इनको खिला के फिर उस केस में जो है जॉर्डन को खिलाया जा सकता है, ऐसा भी टीम कर सकती है। लेकिन ये बॉलर ठीक है, अगर जब मौका मिलेगा तो ट्राइबल ऑप्शन बन सकते हैं। सो अभी के लिए हमने तीन प्लेयर चुन लिए हैं, रविंद्र जडेजा, रसल और अय्यर। बॉलिंग सेक्शन में जो पहली पिक बन जाएगी वो है डीजे ब्रावो। यहाँ से हमारे पास आ जाएंगे एडम मिल्न। अब हमारे पास दो चॉइस बन रही है, सो अभी के लिए मैंने यहाँ पर वरुण चक्रवर्ती को रखा है। अब एक प्लेयर बच जाता है, उसमें जॉर्डन ऑप्शन है, यहाँ पर शिवम मावी है, तीक्ष्णा है, जॉर्डन में से एक खेलेगा कोई, और यहाँ पर उमेश यादव है। सो अभी के लिए हमने जो है आ, मैंने रखा है सुनील नारायण को। यहाँ पर जो है ये टीम बन रही है स्मॉल लीग की, लेकिन इसमें चेंजेस होंगे क्योंकि मैं टॉस के अकॉर्डिंग जाऊंगा। मुझे लगता है चेजिंग टीम को एडवांटेज मिल सकता है। सो हम अगर यहाँ पर चेन्नई पहले चेस करती है ना, तो उस केस चेस कर रही है चेन्नई, तो चेन्नई का एक बॉलर मैं ऐड कर लूंगा। और अगर यहाँ पर kkr की kkr की पहले kkr चेस कर रही है तो उसमें मैं चाहूँ मैं शायद से रहाणे को अपनी टीम में पिक कर सकता हूं, अगर वो ओपन कर रहे हैं और खेल रहे हैं तो उस केस में हम एक बॉलर ड्रॉप करके वो भी हम कर सकते हैं। सो ये एक दो चेंजेस हो सकते हैं, डिपेंड करेगा टॉस पे। सो आपको final update final team Telegram पर मिल जाएगी। सो जुड़ना मत भूलना, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, साथ के साथ कमेंट सेक्शन में पिन कर दूंगा। कैप्टन वाइस कैप्टन की बात कर लेते हैं। सो रविंद्र जडेजा काफ़ी अच्छे चॉइस लग रहे हैं, अब तो कैप्टन भी बन गए हैं। सो बैटिंग बॉलिंग दोनों से रहेंगे, सो इंपॉर्टेंट हैं। यहाँ पर वाइस कैप्टन के ऑप्शन जो हैं, इवन कैप्टन के ऑप्शन जो हैं, श्रेयस अय्यर काफ़ी अच्छे हैं, आंद्रे रसल हैं और यहाँ पर वेंकटेश अय्यर भी है अभी के लिए, और ऋतुराज गायकवाड़। सो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अभी के लिए मैंने यहाँ पर श्रेयस अय्यर को रखा है, लेकिन again captain vice captain depend करेगा टॉस के ऊपर। चेजिंग टीम का मैं कैप्टन बनाऊंगा मैं वाइस कैप्टन। सो उस केस में अगर यहाँ पर रसल की पहले देखो, रसल जो है इंपॉर्टेंट कब बन जाएंगे, अगर ये पहले बॉलिंग करते हैं, उस केस में इनकी बॉलिंग के आने के चांसेस है। सो एक आधा विकेट ये ले जाते हैं और मोस्ट ऑफ द टाइम इन्हें डेथ में बॉलिंग मिलती है और सेकंड इनिंग में बैटिंग आती है, सो एक अच्छे वाइस कैप्टन बन जाएंगे। ठीक है, यहाँ पर ऋतुराज गायकवाड़ भी है जिनको हम बना सकते हैं, वो भी एक ऑप्शन बच जाते हैं हमारे लिए, लेकिन अभी के लिए मैंने श्रेयस अय्यर को रखा है। सो ये टीम बन रही है, इसमें एक से दो चेंज हो सकते हैं डिपेंडिंग अपॉन टॉस। बात कर लेते हैं ग्रैंड लीग टीम्स की। सो, मैंने यहाँ पर दो टीम्स जो है वो बनाई हैं ग्रैंड लीग की। So grand league team number one ये है, ये बेस्ट रहेगी अगर जो है टीम चेज करती है यहाँ पर। सो ऋतुराज गायकवाड़ कैप्टन और यहाँ पर डिवॉन कॉनवे जो है हमारे वाइस कैप्टन। उस केस में हमारे पास यहाँ पर चार बॉलर आ जाएंगे csk के। सो हमने ये चीज़ कॉम्बिनेशन हमने ट्राई करा है कि हो सकता है, क्योंकि ये कॉम्बिनेशन जो है ना डेडली कॉम्बिनेशन है यहाँ पर कॉनवे और ऋतुराज गायकवाड़। काफ़ी मैचेस ऐसे होंगे जो आधे के आधे पंद्रह सोलह ओवर यही दोनों बैटिंग करते हुए नजर आ सकते हैं। सो ये टीम नंबर वन बनेगी ग्रैंड लीग की। ग्रैंड लीग टीम नंबर टू में क्या किया है हमने, अय्यर अय्यर ब्रदर्स में कहने वाला था। सो श्रेयस अय्यर और वेंकटेश अय्यर को मैं ट्राई करने वाला हूँ as a captain and vice captain. इस केस में हमने शिवम मावी को भी ले लिया है और यहाँ पर अजिंक्य रहाणे को रखा है। और विकेट कीपिंग में हमने, क्योंकि हमने यहाँ पर कैप्टन वेंकटेश अय्यर और श्रेयस अय्यर को रखा है, जो हम मान के चल रहे हैं अगर अच्छी बैटिंग करते हैं, सो उस केस में सैम बिलिंग्स की बैटिंग आने के चांसेस कम है। सो विकेट कीपिंग में हमने एम एस धोनी को रखा है। सो इस तरीके से आप मल्टीपल टीम्स भी बना सकते हैं, सेम टीम भी आप जा सकते हैं। और अगर आप चाहते हो कि ग्रैंड लीग की अलग से आप वीडियो चाहते हो कि इस मैच की आपको ग्रैंड लीग की अलग से वीडियो चाहिए, सो वो भी मैं बना सकता हूं, कमेंट करके बता देना। सो ये रहेंगी टीम्स, फाइनल टीम आपको टेलीग्राम पर मिल जाएगी। उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आई है, पसंद आई है सो लाइक करो, शेयर करो, कमेंट करके बताओ आप किस टीम को सपोर्ट कर रहे हो और आपके हिसाब से कौन बेस्ट परफॉर्मेंस इस मैच में देने वाला है। और साथ के साथ यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिए और जुड़ जाइए Fantasy Fortune Telegram Channel पर, लिंक डिस्क्रिप्शन में, साथ के साथ कमेंट सेक्शन में पिन कर दूंगा। Thank you guys.